हाय एवरीवन, दोस्तों करेमुआ साग की कुछ वैरायटियां विकसित की गई है, मतलब एक वैरायटी यहाँ पर विकसित की गई है। अब करेमुआ साग कैसा होता है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा वैसे कि ये एक पत्तीदार सब्जी होती है, जैसे पालक होता है ना, इस प्रकार से ये एक वेजिटेबल क्रॉप है। और दोस्तों इसकी आपको मैं थोड़ी सी खास जानकारी बता दूं कि करेमुआ साग को अपन नॉर्मली जैसे खेत में उगाते हैं क्यारियां बनाकर, तो वहां पर इस सब्जी को भी उस प्रकार से लगा सकते हैं। ठीक है, दूसरी बात, ऐसा नहीं है कि भाई साहब इसको अपन ने नॉर्मली किसी तालाब या फिर झील झरने में ही लगाएं, बिल्कुल नॉर्मल खेती जो करते हैं वहां पर इसको अपन लगा सकते हैं। अब इसकी वैरायटी कौन सी है, कहां पर ये विकसित हुआ है, तो इसको अपन देख लेते हैं। भारतीय अनुसंधान, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान I I B R, Indian Institute of Vegetable Research, जो कि वाराणसी यूपी में है, इस इंस्टीट्यूट के द्वारा इसको, इस वैरायटी को विकसित किया गया है, जिसका नाम है काशी, काशी मनु। इस वैरायटी को अपन देखने वाले हैं। दोस्तों आई आई बी आर के बारे में आपको मैं थोड़ा सा बता दूं कि यह इंस्टीट्यूट आई सी आर के अंडर में आता है। अब आई सी आर के अंडर में आता है तो यहाँ पर लगातार सब्जी की जो विशेषताएं हैं उसको देखते हुए इस इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश किया गया था। इसको किया गया था सातवीं पंचवर्षीय योजना में सन उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में ये इंस्टीट्यूट है, इसको एस्टेब्लिश किया गया था खास सब्जी के लिए। अब वैरायटी की अपन बात कर लेते हैं। यहाँ पर वैरायटी की बात करते हैं तो दोस्तों मनु काशी वैरायटी का नाम है और इसको विकसित करने वाले जो वैज्ञानिक है वो राकेश कुमार दुबे हैं। दोस्तों इस वैरायटी में पोषक तत्वों की मात्रा काफी अच्छी होती है, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जिंक होता है, इसमें आयरन होता है बहुत अच्छी मात्रा में। इसके अलावा बात करें कि ये कौन-कौन से जिलों में इसकी खेती की जाती है, तो यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पर एमपी, पंजाब, राजस्थान, बिहार, झारखंड, यूपी, वाराणसी, मिर्जापुर, सोनभद्र, गाजीपुर, जौनपुर, अयोध्या आदि जिलों में इसको उगाया जाता है। फिर अपन देखते हैं यहाँ पर इसकी जो लागत है दोस्तों एक, एक पॉइंट फोर जीरो से डेढ़ लाख, एक लाख चालीस हजार से डेढ़ लाख तक इसकी लागत आती है। और इसके साग का जो दाम है दोस्तों वो 15 से 20 किलोग्राम होता है, उपज इसकी 90 से 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होती है। इससे इसको एक बार उगाने के बाद इससे हम सालाना अच्छा पैसा कमा सकते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं है कि एक बार उगा दिए फिर इससे नुकसान हो गया फायदा होगा, इससे फायदा ही फायदा होता है। पत्तेदार सब्जी है और पोषक तत्व भी काफी अच्छी मात्रा में इसमें पाए जाते हैं दोस्तों। तो ये थी छोटी सी जानकारी। और करंट अफेयर से रिलेटेड, एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई भी यदि आपको जानकारी चाहिए तो उसके लिए आप Utthan science academy YouTube channel को सब्सक्राइब करिए। ठीक है दोस्तों, थैंक यू.